हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। आज एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेके मैं आपके सामने आया हूँ। आज हम इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे what to study in last few days for ADRE graduate level. बस हमारे पास वन वीक बचा हुआ है और इस मोमेंट में आप बहुत कंफ्यूज्ड है, आप कुछ पढ़ रहे हैं, कुछ छूट रहा है, आपको समझ नहीं आ रहा है कि हमें क्या करना है क्या नहीं करना है। और लास्ट ADRE हम क्वालिफाइड है, अभी हम करंटली कमिश्नरेट ऑफ टैक्सेस में है। तो हम ADRE रिलेटेड जो भी हमारे पेपर में आया हुआ था और हमने कैसे क्वालिफाई किया, हमारा क्या स्ट्रेटेजी प्लान था, लास्ट वन वीक में हमने क्या किया, वो सारा का सारा सब कुछ चीज़ मैं इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा। और जितना हो सके मैं आपका क्लियरिटी लाने का कोशिश करूँगा कि नेक्स्ट फ्यू डेज़ आपका क्या प्रिपरेशन रहने वाला है। तो चलो जी स्टार्ट करते हैं। जितना कम टाइम पे ये वीडियो ख़त्म हो सकता है मैं इतने कम टाइम में कवर अप करने का कोशिश करूँगा। थोड़ा फास्ट फास्ट चलूँगा क्योंकि अभी इस मोमेंट में आपका टाइम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Every single second is important for you. तो कोई एक्स्ट्रा कोई बातचीत नहीं करूँगा। अगर आप नया है इस चैनल में, अगर आप हमसे यूट्यूब से जुड़े हैं तो please do subscribe this channel, और अगर आप हमसे फेसबुक से जुड़े हैं तो then please do like the page. और इसका अगला जो हमारा जो एग्ज़ाम ओरिएंटेड होगा वो होगा हमारा कॉम्प्रिहेंशन, जो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस बार आपका इंग्लिश में सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस दिया गया है। इंग्लिश हमने जो ऑनलाइन क्लासेस में कराया इसको दो पार्ट में कराया था, एक पार्ट था हमारा ग्रामेटिकल और एक था हमारा कॉम्प्रिहेंशन। तो चलो जी स्टार्ट करते हैं। हम चार सेक्शन में हम डिवाइड कर रहे हैं English, reasoning, maths and GS. आपको पता होगा इंग्लिश हमारा दो पार्ट में है, एक है हमारा नॉर्मल लैंग्वेज टाइप और एक है हमारा कॉम्प्रिहेंशन टाइप। कॉम्प्रिहेंशन में ज़्यादा वेटेज है, जिसमें हमारा दो मार्क का वेटेज है, हमारा सबसे ज़्यादा वेटेज है हमारा इंग्लिश मार्क का। तो अगर इस मोमेंट में अगर आप इंग्लिश का अगर मैं बात करूंगा तो इंग्लिश अगर आपको प्रैक्टिस करना है, फ़िलहाल कोई नया पढ़ाई मत कीजिए, है ना। अगर आपके पास शॉर्ट नोट अगर आपके पास पड़ा हुआ है तो बस शॉर्ट नोट को एक बार एक बार आप रिवाइज़ कीजिए। और इंग्लिश का जो क्वेश्चन होता है ना वो जनरली आपका SSC previous year question paper से लिया जाता है। हमारे टाइम पे भी वैसे ही हुआ था, बाकी डिपार्टमेंटल क्वेश्चन पेपर आप, आप देखेंगे तो मैक्सिमम क्वेश्चन जो लिया जाता है वो आपका एसएससी से लिया जाता है। तो अगर आप बहुत अच्छे से अगर एसएससी का पेपर कर लेंगे ना तो वहाँ पे आपको 50 टू 60% क्वेश्चंस डिट्टो आपको कॉमन मिल जाएगा। तो इसीलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर आपको एसएससी का पेपर अगर आपको करना है और अगर आपको बहुत अच्छे से अगर इंग्लिश करना है तो वो इसके लिए आपका बेटर रहेगा आपका एमबी पब्लिकेशन।
एमबी पब्लिकेशन आपका सबसे बेटर रहेगा। एमबी पब्लिकेशन क्या ऐसा बुक है जिसमें आपका लास्ट टेन इयर्स का जितना भी एसएससी का पेपर है वो सारा का सारा पेपर का कंपाइलेशन आपको एक सिंगल बुक में आपको मिल जाएगा विद सॉल्यूशंस। आप जैसे कोई एक रैंडमली पेपर आप लीजिए, इस रैंडम पेपर में जैसे अगर 50 क्वेश्चन सेट है तो आप थर्टी थर्टी फाइव मिनट्स का आप स्टॉप वॉच लगाइए और फिर उसमें स्टॉप वॉच लगाइए, पेपर आप सॉल्व कीजिए। जो क्वेश्चन सबसे हो रहा है बहुत अच्छा है, नहीं हो रहा है तो आप, आप अपना आंसर क्रॉस इवेलुएट करके इसको शॉर्ट नोट बनाइए जो फाइनल रिवीजन में आपका काम आएगा। एमबी पब्लिकेशन से आपको वन वर्ड सब्सटीट्यूशन करना है, आपको इडियम एंड फ्रेजेस करना है, आपको प्रीपोजिशन करना है, आपको वोकेब करना है। और जब आप पेपर आप सॉल्व करोगे तो वहाँ पे आपका sentence improvement, P Q R S, grammatical error और synonyms, antonyms, idiom phrases, preposition और most and most important comprehension सारा का सारा आपका वही से आपको करना है। वहाँ पे आपका सारा का सारा सब कुछ चीज़ कवर अप हो जाएगा। और अगर आपके पास एम बी, एम बी पब्लिकेशन का बुक है बहुत अच्छा है। अगर आपके पास पीडीएफ अगर है तब भी ठीक है। अगर आपका पीडीएफ आपके पास नहीं है, अगर आप पीडीएफ लेना चाहते हैं तो हमारे ऐप में आपको, आप ऐप में आपको फ्रीली आपको वो चीज़ मिल जाएगा। हमारा ऐप में जाइए, हमारे नाम से आपको प्ले स्टोर में ऐप मिलेगा, Jahirul Sir नाम से ऐप, ऐप होगा। आप ऐप में जाइए और ऐप में जाने के बाद आप फ्री कंटेंट में जाइए। फ्री कंटेंट में आपका सारा का सारा स्टडी मटेरियल सेक्शन में फ्रीली दिया हुआ है। Previous year ADRE, SSC, previous year questions और फिर उसके बाद सेक्शनल स्टडी मटेरियल, सारा का सारा सब कुछ चीज़ आपको वहाँ पे दिया हुआ है। अगर आपको इंग्लिश का कॉम्प्रीहेंशन, इंग्लिश का अगर आपको शॉर्ट नोट कंपाइलेशन, आपका जीएस का compilation, you know current affairs का कंपाइलेशन अगर आपको चाहिए तो वहाँ पे कंपाइलेशन है कोर्सेज है एट जस्ट 99। तो आप अगर आप लेना चाहते हैं तो आप इस मोमेंट में फाइनल रिवीजन के लिए आप हमारा कंपाइलेशन प्रेफर कर सकते हैं। अगर आपके पास ऑलरेडी शॉर्ट नोट पड़ा हुआ है तो शॉर्ट नोट मतलब इस कोर्स ज्वाइन करने का कोई ज़रूरत नहीं है। और अगर आपके पास अगर शॉर्ट नोट नहीं है और अगर शॉर्ट नोट प्रेफर करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन हो सकते हैं। एमबी पब्लिकेशन से सारा का सारा सब कुछ चीज़ करना है। और फिर वहाँ पे और एक्स्ट्रा एक स्टडी मटेरियल आपको दिया है, वो हमने आपको last 800 important idiom and phrases हमने आपको दिया है। हमने लास्ट ईयर एक इडियम एंड फ्रेजेस का एक मैराथन वीडियो बनाया था, लगभग डेढ़ घंटे का वीडियो बनाया था, जिसमें हमने नियर अबाउट 100 से 120 तक इडियम एंड फ्रेजेस हमने कवर कराया था। लास्ट चार, लास्ट ADRE में चार इडियम फ्रेजेस से क्वेश्चन आया था और वही से आ गया था। लकीली स्टूडेंट्स बहुत अच्छा कर पाए थे। इस बार हम थोड़ा और ज़्यादा टारगेट में ले जा रहे हैं ताकि शायद हमसे कोई क्वेश्चन ना छूटे। तो अगर आप ये 800 इडियम एंड फ्रेजेस का अगर आप पीडीएफ अगर देख लेंगे तो आपका सारा का सारा सब कुछ चीज़ कवर अप हो जाएगा। आपको याद करने का ज़रूरत नहीं है। मैं कोशिश करूंगा शॉर्ट ट्रिक से आपको वीडियो बना के लेके आने के लिए। एक बार अगर आप देखेंगे तो आपको याद हो जाएगा, आप आराम से एग्जाम में करके आ सकते हैं। यह सारा का सारा सब कुछ चीज़ हमने ऑनलाइन में कर रखा है। अगर आप हमारा कोर्सेस, इसमें ADRE या कोर्स भी है जिसको ज्वाइन करके आप सारा का सारा कंपाइलेशन आप वन टाइम देख सकते हैं।
तो ये तो था आपका इंग्लिश सेक्शन। रीजनिंग सेक्शन के लिए मैं एक्स्ट्रा आपको नहीं बोलूँगा क्योंकि रीजनिंग ऑलमोस्ट हर किसी को थोड़ा बहुत आता है, लेकिन मैं बस ये चीज़ बोलूँगा कि ADRE में ग्रेजुएट लेवल का जो पेपर होता है वो बड़ा अच्छा और बड़ा स्टैंडर्ड पेपर होता है, जो हमारा पेपर था, है ना, जो बड़ा अच्छा पेपर होता है। तो रीजनिंग में कुछ एक टॉपिक होता है जिससे बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है, आप इस टॉपिक को बहुत अच्छे से कर लेना, कोई भी टाइप आपसे ना छूटे। जैसे सिटिंग अरेंजमेंट का टॉपिक, ब्लड रिलेशन का टॉपिक, डायरेक्शन का टॉपिक, एनालॉजी और क्लासिफिकेशन, ये चार पांच टॉपिक आप बहुत अच्छे से कर लेना, कोई भी टाइप मत छोड़ना। जैसे ब्लड रिलेशन में एक टाइप होता है हमारा प्लस माइनस देखे, वो जनरली आपका एसएससी में नहीं पूछा जाता है, बैंकिंग सेक्टर का होता है, लेकिन लास्ट ईयर ADRE में पूछा गया था, तो इसलिए आपको वो टाइप नहीं छोड़ना है। ये टाइप इंपॉर्टेंट है, आप यूट्यूब में बहुत सारा लेक्चर्स होगा बैंकिंग सेक्टर का, वो फॉलो अप करना, वहाँ पे आपको वो टाइप कवर हो जाएगा। फिर आपका सबसे ज़्यादा सेक्शनल अगर आपका है वो है आपका सीटिंग अरेंजमेंट। सीटिंग अरेंजमेंट दो होता है, एक होता है हमारा लीनियर और एक होता है हमारा सर्कुलर। हमने आपको लीनियर कराया है, हमने आपको सर्कुलर कराया है, लेकिन हमने बेसिक लेवल हमने आपको कराया, लेकिन अगर आपको थोड़ा ऊपर लेवल में अगर आपको जाना है तो इसीलिए आपको वहाँ पे आपको करना होगा, आपको उस बुक का नाम होगा आपका a test of reasoning book, आप यहाँ से आप देख सकते हो a test of reasoning book. अगर कोई कैंडिडेट अगर नया है और अगर आपको जीरो से करना है तो सारा का सारा प्लेलिस्ट में हमारा दिया हुआ है, यूट्यूब में जाइए, सारा का सारा कंप्लीट रीजनिंग का पीडीएफ फॉर्म में हमारा दिया हुआ है, हमने वहाँ पे कराया हुआ क्वेश्चन है। आप हमारा वीडियो लेक्चर्स अटेंड कीजिए, जैसे एनालॉजी का वीडियो लेक्चर अटेंड किया, सारा का सारा टाइप कवर अप हो जाएगा। और इसी टॉपिक से अगर आपको क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना है तो यहाँ से आपको बुक से आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो, जहाँ पे आपको ये फ्री कंटेंट्स आपको ऐप में सारा मिल जाएगा। ठीक है, वीडियो देखिए, सारा का सारा सारा टाइप कवर हो जाएगा और बुक से आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो। ठीक है, ये तो था आपका रीजनिंग में। एक रूटीन बनाइए, डेली एक घंटा रीजनिंग में दीजिए, डेली दो घंटा आप इंग्लिश में दीजिए। फिर हम बात करेंगे आपका मैथ्स, जो सबसे ज़्यादा अगर कोई एक डिसाइडिंग फैक्टर होगा इंग्लिश के बाद वो होगा हमारा मैथ्स सेक्शन, क्योंकि ग्रेजुएट लेवल में बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है। और मैं जो ऑनलाइन स्टूडेंट्स जो हमारे साथ जुड़े हुए मैं उनके उनको बोलना बोलूँगा near about we have more than hundred plus hours का video lectures only in maths. जितना हमने आपको कराया है that is more than sufficient. हमने कोई टाइप हमने नहीं छोड़ा, सारा का सारा सब कुछ चीज़ हमने कराया हुआ क्वेश्चन से। आप जो नोट्स आपने बनाया है उसी नोट्स को आप फॉलो कीजिए, उससे बाहर कुछ नहीं पूछेगा। एच एस लेवल में आपने देखा होगा हमारा क्वेश्चंस डिटो 95% क्वेश्चंस हमारा क्वेश्चंस कराया हुआ था, कराया हुआ क्वेश्चन में से आया हुआ था। एक क्वेश्चन बस हमारा क्वेश्चंस जो हमने नहीं कराया था वो था एक्स सी आई। वो एक्स आई हमने जनरली हम उस टाइप का क्वेश्चन हम you know departmental paper में नहीं कराते, क्योंकि वो आपका सीटेट और आसाम टेट में पूछा जाता है, लेकिन इस बार इसमें भी पूछा गया, लेकिन स्टूडेंट्स ने कर लिया था, कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। बस एक क्वेश्चन मुझे जो लगा जो आउट ऑफ द बॉक्स था, जो हमने नहीं कराया था, लेकिन बाकी सब सारा का सारा सब टाइप हमने कवर कराया था। एक स्टूडेंट्स ने तो ऐसा भी भेजा कि नियर अबाउट 18 क्वेश्चंस हमारा डायरेक्ट कॉपी में विथ वैल्यू डिट्टो वैल्यू हमारा सेम दिया हुआ था, ऐसा भी हमारे पास पीडीएफ भी आया।
बट चलो वो मैं उसका कोई क्रेडिट नहीं ले रहा हूँ, क्योंकि हम जो क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस के लिए कराते हैं वो सारा का सारा क्वेश्चंस आइदर आपका एसएससी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होता है एमटीएस लेवल का, या फिर सारा का सारा क्वेश्चन होता है आपका जितना डिपार्टमेंटल में जो क्वेश्चन पूछा गया था वो डिपार्टमेंटल क्वेश्चंस हम सिलेक्ट करके हम यहाँ पे आप, आपको देते हैं। तो एक्चुअली वो मेरा कोई क्वेश्चन बनाया हुआ नहीं था, बस हमने जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो लिया था सिलेक्टिव, उसी से ही क्वेश्चन कॉमन आ गया था। तो इसमें मेरा कोई क्रेडिट नहीं है, आप हमें क्रेडिट दे रहे हो वो आपका बड़प्पन है। Thank you so much for your love. ठीक है, मैथ्स हमने आपको जितना कराया है, अगर आपको हमारा मैथ्स सीरीज़ फॉलो करना है तो मैथ्स सीरीज़ के लिए भी हमारा मॉक टेस्ट सीरीज़ मैथ्स में था, आप हमारा प्लेलिस्ट जाके देखिए, मोर देन सफिशिएंट है, इससे बाहर आपको कुछ नहीं करना है। और उसके बाद अगर आपको सेल्फ प्रैक्टिस करना है तो सेल्फ प्रैक्टिस के लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा राकेश यादव सर का बुक मैं आपको सजेस्ट करूंगा। राकेश यादव सर से हमने पढ़ रखा है, तो राकेश यादव सर का बुक आप प्रेफर कर सकते हो, जिसमें बहुत सारा क्वेश्चन है, लेकिन आपको सारा नहीं करना है। इसमें आपको दो पीडीएफ मिलेगा, एक पीडीएफ होगा आपका बुक का और दूसरा और एक पीडीएफ होगा आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का। तो सारा का सारा चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमने वहाँ पे दे रखा है। जैसे सिंप्लीफिकेशन आपने स्टार्ट किया, सिंप्लीफिकेशन वीडियो सीरीज देखा, सारा का सारा टाइप का बार हो गया, लेकिन आपको करना है सेल्फ प्रैक्टिस। तो सेल्फ प्रैक्टिस के लिए राकेश यादव सर का बुक लीजिए और कौन सा कौन सा क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे वो भी हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज में हमने डाल रखा है। Question number one, question number six, question number ten, fifteen, eighteen, ऐसे करके क्वेश्चन नंबरिंग करके दिया हुआ है। आप जाइए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज लीजिए और उसको चैप्टर वाइज प्रैक्टिस कीजिए, मोर देन सफिशिएंट, इससे बाहर आपको कुछ नहीं करना है इस मोमेंट में। और जैसे बोल रहा हूँ, आप एग्जाम देने के बाद फिर आप देखोगे, वैसे आप एच एस लेवल का एग्जाम देने के बाद आप तो हमें थोड़ा बहुत ट्रस्ट कर ही सकते हैं कि नहीं, इस लेवल में अगर हम ऐसा करेंगे तो हमें बहुत फ़ायदा होगा। ठीक है, और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कोई चीज़ है वो हम बात करेंगे आपका जीएस सेक्शन का। और जीएस सेक्शन में मैं खुद बोलूँ, मैं खुद ADRE क्वालिफाइड हूँ, लेकिन हमने भी किसी हमारा से किसी सेक्शन में मार्क कटा था, वो था हमारा जीएस। क्योंकि जीएस में मैंने एक चीज़ गलती किया था, मैं, मैंने ना नेशनल लेवल का कवर अप नहीं किया था, वर्ल्ड ज्योग्राफी ये सब कवर अप नहीं किया था, एससीईआरटी कवर अप नहीं किया था, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लास्ट ईयर वैसे S C S C E R T अलग से मेंशन किया हुआ नहीं था, लेकिन इस बार S C E R T specially mention किया हुआ है। और मैं अब आपको बार बार बोल रहा हूँ, कुछ मत करो, लेकिन एस सी ई आर टी को बहुत अच्छे से कर लो, क्योंकि ये जो वर्ल्ड ज्योग्राफी का जो क्वेश्चंस होता है, वर्ल्ड हिस्ट्री का जो क्वेश्चन होता है, कंट्री कैपिटल का जो क्वेश्चन होता है, करेंसी का जो क्वेश्चन होता है, वो सारा का सारा पूछा जाता है आपका एस सी ई आर टी से। जो हमने नहीं किया था वो हमारा गलती था। और एस सी ई आर टी सीरीज़ का भी हमने पूरा कंपाइलेशन, पूरा सिक्स टू टेन का पूरा का पूरा कंपाइलेशन हमने एक वीडियो मतलब एक पीडीएफ में हमने उसको डाल रखा है। आप हमारा अगर एक ही कंपाइलेशन सीरीज आप ऐप में आपको वहाँ पे कंपाइलेशन सीरीज बोल के एक कोर्स होगा एट जस्ट 999, सॉरी एट जस्ट 99, आपको ओनली 99। इसमें आपको करंट अफेयर्स का पूरा एक साल का कंपाइलेशन, पूरा इंग्लिश का कंपाइलेशन, पूरा आपका you know S C R T का सिक्स टू टेन का कंपाइलेशन, सिक्स टू टेन में हंड्रेड चैप्टर्स है और टोटल पेजेस है आपका ट्वेंटी फोर हंड्रेड। ऑब्वियसली इतना पेजेस इस कम टाइम पे कवर अप करना नियरली इम्पॉसिबल है, लेकिन इस कोर्स में आपको सारा का सारा कंपाइलेशन विद जस्ट 150 पेजेस में आपका दिया हुआ है और इससे बाहर आई होप कुछ नहीं पूछेगा। Only the bullet points, only the important points हमने पूरा टीम हमारा मिल के वो चीज़ बनाया है और स्टूडेंट ने बहुत अच्छा फीडबैक दिया है। और ये तो था हमारा ई जी एस में हमने आपसे बात किया है आपका एस सी आर टी सीरीज़ के ऊपर। और फिर उसके बाद मैं आपका बात करूंगा वर्ल्ड ज्योग्राफी का, वर्ल्ड हिस्ट्री का, वर्ल्ड पॉलिटी का, और उसके लिए आपको करना है आपका किरण पब्लिकेशन। किरण पब्लिकेशन बहुत अच्छा एक बुक है जिसमें आपका सारा का सारा एसएससी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस एक बुक में आपको दिया हुआ है। किरण पब्लिकेशन से आपको तीन यूनिट करना है, एक करना है आपको ज्योग्राफी, एक करना है आपको पॉलिटी और एक करना है आपको हिस्ट्री सेक्शन। ये हो आपका कवर होगा, आपका वर्ल्ड और इंडियन कवर होगा। और स्टेट के लिए आपको स्टेट, स्टेट लेवल के लिए, स्टेट लेवल के लिए आपके पास बहुत अच्छा स्टडी मटेरियल होगा। आप आसाम ईयर बुक का फॉलो अप कर सकते हैं, इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी दिया हुआ है और इसमें सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिया हुआ है सेक्शनल, आप उसको फॉलो अप कर सकते हैं जो कि बहुत अच्छा है। और साइकिया सर का भी आप नोट्स फॉलो अप कर सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा नोट्स है। आप स्टेट के लिए हो, पेपर के लिए, आप आसाम हिस्ट्री के लिए हो प्रेफर कर सकते हैं। वैसे आप बोल रहे हैं कि कोई स्टूडेंट्स की लास्ट एच एस में आसाम हिस्ट्री से क्वेश्चन पूछा नहीं गया है, वो इंडियन पॉलिटी, वो देखो एग्जाम में हर किसी को इक्वल वेटेज देना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होता है, हमें फुल्ली प्रिपेयर्ड रहना होता है। जिस सेक्शन में आएगा, जिस सेक्शन में नहीं आना होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन हम तो फुल्ली हंड्रेड परसेंट प्रिपेयर्ड होके बैठेंगे। ये तो था आपका जीएस सेक्शन में। अब मैं एक चीज़ मैं आपको बोलूँगा, जीएस सेक्शन में क्या करना है आपको, कुछ कुछ टॉपिक है जो हर एक टॉपिक से एक एक क्वेश्चन पूछा जाता है और हम एक छोटा एक एक टॉपिक अगर हम हमारा छूटेगा तो मान लीजिए एक क्वेश्चन हमसे छूट रहा है, आपको वो छोटा छोटा टॉपिक आपको कवर अप करना है। अगर छोटा छोटा टॉपिक अगर आप कवर कर रहे हो तो सारा मिला के कम से कम पंद्रह बीस क्वेश्चन हो जाएगा। कैसे देखिए, जैसे आपको अवार्ड एंड फंक्शंस आपको कवर अप करना है, किसको नोबेल प्राइज, नोबेल प्राइज आपको देखना है, आपको स्पोर्ट्स में आपको, अ, मतलब यू नो अभी रिसेंटली मतलब यू नो ये हमारा क्रिकेट में हमारा वर्ल्ड कप हुआ है, इसको देखना है, आईपीएल आपको देखना है, फिर उसके बाद आपको कंट्री एंड कैपिटल देखना है, फिर आपको करेंसीज आपको देखना है, फिर उसके बाद आपका करंट अफेयर्स में मतलब you know current state, state का, स्टेट का आपको स्टेट का कैबिनेट देखना है, सेंट्रल का कैबिनेट देखना है। फिर उसके बाद अभी हमारा इलेक्शन हुआ है, इलेक्शन में कौन सा, अ, स्टेट से कितना वैकेंसी, हाईएस्ट वैकेंसी गया है, कि कौन से स्टेट का कितना एमपी सीट से, कितना एमएलए सीट से, ये सारा देखना है। फिर उसके बाद आपको देखना है आपका, अगर मैं मैप का बात करूंगा तो कौन सा, अ, मतलब हम, अ, इंडिया को, अ, मतलब यू नो, अ, दूसरे स्टेट में जो बॉर्डर शेयर करता है उसका नाम क्या होता है, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ऐसा छोटा-छोटा टॉपिक है जो सारा बुक्स एंड ऑथर्स हो गया, इसके ऊपर एक क्वेश्चन पूछा जाता है।
तो ये important books and authors for two two zero two three two zero two four अगर आप यूट्यूब में सर्च करेंगे तो आपको एक वीडियो मिल जाएगा। आप इसी से कवर अप कीजिए, आपका टॉपिक कवर अप हो जाएगा। जब आप टॉपिक देख रहे होंगे तो वहाँ पे आप शॉर्ट नोट ज़रूर बना लेना, ठीक है, जो बाद में फाइनल रिविजन के लिए आपको बहुत ज़्यादा काम आएगा। तो जो जो टॉपिक जो हमें अपने आपको बोला है, मैं अपने टीम से बात करूंगा, मैं आपको उनको रिक्वेस्ट करूंगा कि वो सारा टॉपिक आपको एक you know comment section में पिन करके रख दूंगा। एक टॉपिक एक वीडियो लिंक, एक टॉपिक एक वीडियो लिंक, तो उसमें आपका सारा पंद्रह बीस का छोटा छोटा जो टॉपिक होगा वो आपका कवर अप हो जाएगा, ठीक है जी। तो ऐसे करके आप जीएस सेक्शन को आप कीजिए। और इस उसके बाद फिर एडिशनली एक चीज़ मैं सबसे ज़्यादा स्ट्रेसफुली अगर कोई चीज़ बोलूँगा वो मैं बोलूँगा टू ज़ीरो टू थ्री और टू ज़ीरो टू फोर का एसएससी का पेपर हमारे पास पड़ा हुआ है। ऑब्वियसली हम आपको इंडिविजुअली हम आपको सेंड नहीं कर सकते, ऐप में वो फ्रीली दिया हुआ है। सर एसएससी का एक लास्ट ईयर का जो एमटीएस का जो पेपर हुआ था, जितना भी पेपर जितना भी पेपर एमटीएस लेवल का हुआ था, जितना भी पेपर हुआ है वो सारा एक सिंगल पीडीएफ में दिया हुआ है। मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा आप सारा का सारा क्वेश्चंस अगर आपको नहीं भी आता है तो एटलीस्ट ऑप्शन ऑप्शन देख के जाना, ऑप्शन याद कर लीजिए, आपको अभी करने का ज़रूरत नहीं है, ऑप्शन के साथ आप जाइए, ऑप्शन याद करके जाना। ये तो हमने आपको बताया आपको आपको एसएससी के बारे में, एसएससी का एमटीएस का पेपर, क्योंकि ये हमारा एमटीएस लेवल का जॉब है। और फिर उसके बाद मैं आपको बोलूँगा कि जीएस के लिए जो हमारे मेरे टाइम पे एक पीडीएफ जो बहुत इंपॉर्टेंट हुआ था वो था वरुण अवस्थी सर का पीडीएफ, वो भी हमने अपने ऐप में फ्रीली कंटेंट सेक्शन में हमने डाल रखा है। वरुण अवस्थी सर का 1500 इंपॉर्टेंट एमसीक्यू सीरीज है, आप इसको ज़रूर देख लेना। इसमें से कम से कम आपको चार से पाँच क्वेश्चंस आपको कॉमन मिल जाएगा। ये तो हो गया दूसरा वाला पॉइंट। और तीसरा वाला पॉइंट आपको ADRE का जो टोटल आपका पाँच जो पेपर था, ADRE में जो आपका टोटल पाँच पेपर था लास्ट ईयर में, और इस बार एचएस में जो पेपर हुआ था टोटल छः पेपर है आपके पास। आपको सारा का सारा क्वेश्चन, सारा का सारा क्वेश्चन आपका याद होना चाहिए विद आंसर्स, ठीक है। आप बार बार इसको देखेंगे, आप बार बार ऑप्शंस देखेंगे तो आपको याद हो जाएगा। आप ये चीज़ डिनाई नहीं कर सकते। हमने लास्ट मतलब एग्जाम होने से कुछ ही दिन पहले हमने एचएस लेवल का क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया था, जिसमें आपका स्टूडेंट्स का बहुत ज़्यादा फायदा हुआ था। तो इसीलिए ADRE का पेपर ज़रूर आप देख के जाना। यह पूरा एक मतलब स्ट्रेटेजी और गाइडलाइन हमने आपको बताया। इंग्लिश के लिए डेली आप कम से कम दो घंटा टाइम दीजिए, एक घंटा टाइम दीजिए सेल्फ स्टडी के लिए, आधा घंटा टाइम दीजिए आप मतलब मॉक टेस्ट के लिए, आधा घंटा टाइम दीजिए मॉक टेस्ट का इवेल्युएशन के लिए, दो घंटा हो गया आपका इंग्लिश का। कम से कम मिनिमम डेली आप एक घंटा दीजिए आप रीजनिंग के लिए, कम से कम मिनिमम टाइम दीजिए आप दो घंटा आप दीजिए, एक घंटा मॉक टेस्ट का और एक एक घंटा आपका इवेल्युएशन का, जो मॉक टेस्ट आप देंगे, जो पेपर आप लेंगे, इसमें आप दीजिए दो घंटा हो गया आपका फाइव आवर्स। और फिर उसके बाद जीएस में आप कम से कम आप तीन घंटा से चार घंटा टाइम लगाइए, कम से कम डेडिकेटली आपको नाइन टू टेन आवर्स आपको टाइम देना है फाइनल आवर्स में, और उससे ज़्यादा फिर ये तो हो गया हमारा नाइन टू टेन आवर्स। फिर उसके बाद आपको सेल्फ स्टडी के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, सारा डिपार्टमेंटल का क्वेश्चन पेपर आपको प्रीवियस ईयर देख के जाना है। वो सारा का सारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर अगर आपके पास नहीं भी है तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमारे ऐप मतलब हमारे यूट्यूब में वो सारा पेपर्स कराया हुआ है, लास्ट ADRE के टाइम में हमने कराया था। आप जाइए वहाँ से आप वीडियो सीरीज़ देखिए, आपका प्रीवियस ईयर आप कवर अप हो जाएगा। तो एक्स्ट्रा दो घंटा आपको टाइम देना है, आइदर एसएससी का पेपर या फिर वरुण अवस्थी सर का पेपर या फिर ADRE का पेपर या फिर आपका सारा का सारा डिपार्टमेंटल क्वेश्चन पेपर, ये आपको और एक्स्ट्रा दो घंटा टाइम देना है। तो eight to eight plus two ten hours dedicatedly इतना आप एक रूटीन बनाइए स्ट्रांगली और लास्ट वन वीक आप इसको स्ट्रांगली फॉलो अप कीजिए। आई एम वेरी होपफुल कि आपका एग्जाम बहुत अच्छा होगा and I am very sure कि आपका इसमें सिलेक्शन होगा। बस मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, इस बार का जो ADRE में जो आपका मतलब वैकेंसी जो आया हुआ है अभी डिपार्टमेंटल का जो डिपार्टमेंट अलॉटमेंट का जो स्टेटमेंट आया हुआ है, कौन सा डिपार्टमेंट में कितना वैकेंसीज निकला हुआ है ये आपने देखा होगा। बहुत अच्छा डिपार्टमेंट दिया हुआ है, बहुत अच्छे से एग्जाम दीजिए और बहुत अच्छे रैंक में जा सकते हैं, बहुत एक अच्छे पोस्ट में जा सकते हैं, है ना। तो इसीलिए लास्ट कुछ दिन है, दस मतलब दस दिन भी नहीं है हमारे पास, रगड़ के मेहनत कीजिए जितना हो सके आपके साइड से, और ज़रूर होगा, क्यों नहीं होगा, हो सकता है आप कर सकते हो। वैसे comment सेक्शन जब देखता हूँ तो थोड़ा बुरा सा भी लगता है, लेकिन हर किसी को इक्वल ट्रीटमेंट, हर कोई इक्वल, हर किसी को इक्वली हम मतलब मान नहीं सकते ऑब्वियसली, है ना, क्योंकि हर किसी का माइंडसेट एक जैसा नहीं होता है। बस एक छोटा सा चीज़ हमें थोड़ा बुरा लगता है जो हम शेयर करना चाहेंगे। कोई चीज़ वो कोई कोई लास्ट comment में बोल रहा था कि एग्ज़ाम देके क्या फ़ायदा, इतना एजर इतना पेपर इजी है, पेपर तो सारा बिक जाएगा, ये वो, मतलब क्या ही बोलूँ, मतलब सर, मतलब मैं अपने बारे में, मुझे ये चीज़ देख के बड़ा बुरा लगता है। मैं 2017 का मैं एसएससी क्वालिफाइड हूँ, लेकिन हमारा पोस्टिंग नहीं हुआ था। ऐसे आप गूगल करके चेक चेक कर सकते हो, हमारा पेपर लीक हो गया था, हमारा पेपर, हमारा केस अभी भी सुप्रीम कोर्ट में केस में पड़ा हुआ है, पूरा बैच को डिसॉल्व कर दिया गया था। फिर उसके बाद फिर हमारा पोस्टिंग हुआ ही नहीं है। फिर उसी बात से फिर हम स्टेट एग्जाम में हम लगे हुए थे, पेपर देने जाते हैं और घर में आने के बाद पता चलता कि पेपर ऑलरेडी लीक हो चुका है, है ना। वहाँ से लेके यहाँ तक का जर्नी हमने बहुत कुछ चीज़ हमने देखा है। हर किसी को इंडिविजुअली हम नहीं बोल सकते हैं, हर किसी को हम इंडिविजुअली मोटिवेट नहीं कर सकते हैं, लेकिन इतना मैं ज़रूर बोल सकता हूँ, प्लीज़ प्लीज़ एक निगेटिव माइंडसेट आपके साथ मत जाइए, एक पॉजिटिव और एक एटीट्यूड के साथ जाइए, पॉजिटिव माइंडसेट के साथ जाइए। जॉब सेकेंडरी है, एक पॉजिटिव माइंडसेट होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप ऑलरेडी प्री डिसाइडेड है कि हमसे नहीं होगा, ये पेपर बेकार है, ये वो, तो मतलब काम यहीं पे ख़त्म हो गया, है ना। तो इसीलिए एक पॉजिटिव माइंडसेट रखना बहुत ज़रूरी है। मैं एसएससी मैंने दिया है, मैंने, मैं दिल्ली मुखर्जी नगर में मैं था, मैं राकेश यादव सर, मैं नीतू मैम का स्टूडेंट हूँ। और मैं बस इतना चीज़ मैं बोलूँगा कि शायद हिस्ट्री में, शायद नेशनल लेवल में ऐसा एग्ज़ाम हमने कभी हो, कभी होते हुए नहीं देखा है। हमने बहुत फेलियर हमने अपने लाइफ में फेसेस किया है। कभी हमेशा मैं ऐसे उम्मीद में था ऐसा कोई एक एग्ज़ाम होगा और नीट एंड क्लीन के साथ होगा, और जिस दिन होगा इस दिन फाड़ के रख दूंगा। सर लास्ट ADRE में हमारा चार अपॉइंटमेंट आया था, जो हमारे स्टूडेंट्स को हमें पता है। शायद अगर आप नया है, अगर आप हमें नया फर्स्ट टाइम देख रहे होंगे तो आपको लग रहा होगा कि हम झूठ बोल रहे हैं, लेकिन हमारा स्टूडेंट्स को हमें पता है। हमारा education में जो एलपी और यूपी में दो में हुआ था, हमारा दो डिपार्टमेंट में हुआ था, तो टोटल चार अपॉइंटमेंट हुआ था। तो अगर आप बोलेंगे कि बाकी सब बेकार है तो सर मैं अपने आप को तो नहीं बेकार मानता हूँ, और इस चीज़ का लाइव एग्जाम्पल है आपके सामने। शायद आपको लग सकता है झूठ, या फिर अगर आप, आप इसके ऊपर भी शायद कुछ रील बन सकता है इस, तो सर बस बोलूँगा कि रील अभी बनाने का टाइम नहीं है। एग्ज़ाम के बाद हमारे ऊपर जितना रील बनाना है बना लीजिए। अब हमारे नाम से अगर आप वायरल होना चाहते हैं, अगर आपको कुछ you know name और फेम मिल रहा है, देयर इज़ नथिंग रॉन्ग, लेकिन अब इस अभी मोमेंट नहीं है रील बनाने का। वीडियो वही का वही रहने वाला है, कहीं नहीं मैं डिलीट करने वाला हूँ। बस लास्ट आंसर की हमारा कुछ गलत हुआ था, इतना प्यार जो बरसाया आप लोगों ने, शायद हमने और कुछ थोड़ा बहुत अच्छा किया, अगर इतना प्यार अगर उसमें भी आप दिखाते तो शायद you know life में और बहुत कुछ कर लेता you know. But ठीक है, चलो ये आपका ओपिनियन है, आपका प्यार है, आपको प्यार दिखाने का आपका तरीका है, but I am all okay with all this. मुझे criticism फेस करना आता है sir, it's has been seven years of my journey, तो थोड़ा बहुत मेच्योरिटी है, बहुत सारा चीज़ हमने इस सात साल में हमने देखा है, हम झेल सकते हैं पॉजिटिविटी भी और निगेटिविटी भी, but I am not going to stop, ठीक है, इस बात का तो गारंटी है, ठीक है, I am unstoppable, ठीक है जी। बट ये आ, चलो आपका प्यार ही है, तो इसी को यहीं पे ख़त्म करते हैं और बहुत अच्छे एनर्जी के साथ, बहुत अच्छे जोश के साथ इसमें आप लग जाइए। लास्ट वन वीक का टेन डेज़ का एक स्ट्रॉन्ग एक रूटीन बनाइए और जैसे जैसे हमने आपको बोला वैसे वैसे आप करते जाइए। I am very hopeful आपका बहुत अच्छा होगा। बस अपने आप को डिमोरलाइज मत करना, सेल्फ मोटिवेटेड करके रखना, क्योंकि इस मोमेंट में आपका सेल्फ मोटिवेशन ही सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है जी। और आप कर सकते हो, बाकी लोग अगर कर पाए तो आप क्यों नहीं कर पाओगे, आप ज़रूर कर पाओगे, ठीक है जी। तो इसी को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगले वीडियो में, अभी इस वीडियो शूट ख़त्म करते ही मैं कॉम्प्रिहेंशन का और एक वीडियो लेके आ रहा हूँ। कॉम्प्रिहेंशन में हम आपको शॉर्ट ट्रिक में हम आपको बताएंगे कि क्वेश्चन का आंसर, क्वेश्चन का, क्वेश्चन में कीवर्ड होता है और क्वेश्चन का कीवर्ड से आंसर का कीवर्ड कैसे मैचअप होता है, पैसेज देख के वो कीवर्ड कीवर्ड मैचअप करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। अगर आपको पैसेज बहुत अच्छे समझ में भी नहीं आ रहा है तब भी हमारा आपका आंसर आ जाएगा। जो हमें नीतू मैम ने हमें सिखाया वही चीज़ हम आपको कोशिश करेंगे सिखाने का, ठीक है जी। इसको यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, अपने फ्रेंड सर्कल में थोड़ा बहुत शेयर कर लेना, अच्छा रहेगा। और यहाँ तक आपने सपोर्ट किया उसके लिए thank you so much. अभी हमने ट्वेंटी थाउजेंड सब्सक्राइबर भी कंप्लीट कर लिया है। अभी हमारा फैमिली ट्वेंटी थाउजेंड सब्सक्राइबर के साथ हमारा फैमिली आगे बढ़ रहा है और बहुत एक बड़ा फैमिली है। और you know I am being the captain of the ship, और इस टीम के साथ रह के आप सबसे मिलजुल के, comment से ही, वर्चुअली से ही, लेकिन हमें बड़ा अच्छा लग रहा है। Thank you so much for your love and support. I wish you all the very best for your exam. Take care and bye bye.